नमस्कार, आप सभी दर्शकों का बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं दोपहरवार, मैं हूं आपके साथ राहुल सौमित्र। आम चुनावों से पहले सूबे में सियासी पार्टियां अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में जुटी हुई हैं। इसी क्रम में बीजेपी ने जहां प्रदेश के पदाधिकारियों के साथ बैठक की, वहीं गठबंधन भी पूरी तरह से तैयार दिख रहा है। गठबंधन में आरएलडी को शामिल करने के लिए लखनऊ में अखिलेश और जयंत चौधरी की गुपचुप मुलाकात हुई है। ध्यान ये दीजिएगा, यानी गठबंधन में सब कुछ सामान्य है, ये दिखाने की कोशिश की जा रही है। लेकिन जयंत चौधरी कह रहे हैं कि मुझे चार सीट दीजिए। अब समाजवादी और बसपा कह रहे हैं कि आप दो सीट ले लीजिए। बहरहाल वहीं कांग्रेस भी पूरी तरह से तैयार दिख रही है। आज हम अपने इस शो में खास मेहमानों से ये जानने की कोशिश करेंगे कि चुनाव में अब सौ दिन से भी कम का वक्त रह गया है, ऐसे में आपकी कितनी तैयारी है। तो गठबंधन के बाद, यानी समाजवादी और बसपा के गठबंधन के बाद, जैसा कि आपको पता है कि दो सीटें छोड़ी गई थी, लेकिन दल के नाम का जिक्र का ऐलान नहीं किया गया। बहरहाल ये तीन तस्वीरें आप देखिए। बीजेपी का महामंथन आज यूपी के प्रभारी जगत प्रकाश नड्डा, जो कि हिमाचल प्रदेश से हैं और देश के स्वास्थ्य मंत्री हैं, वो यहां पर अपनी टीम के साथ नरोत्तम मिश्रा, दुष्यंत गौतम के साथ आज लखनऊ पहुंचे। तकरीबन एक घंटे मीडिया से बातचीत की। अखिलेश और जयंत गुपचुप तरीके से मिले हैं। आपको यह भी बता दें, अखिलेश और जयंत में इस बात को लेकर चर्चा हो सकती है कि दो नहीं चार चाहिए। और पिछड़ा वर्ग की आज मीटिंग है कांग्रेस में, यानी सभी ने अपनी कमर कस ली है, सभी तैयार बैठे हैं। चूंकि चुनाव का वक्त बहुत कम रह गया है, अब सौ दिन से भी कम का वक्त बचा है और ऐसे में अपनी अपनी तैयारी सभी कर रहे हैं। और हमारे साथ तमाम खास मेहमान जुड़ गए हैं, उनसे आपका एक परिचय करा देते हैं। ओपी पांडे जी हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। ओपी पांडे जी, आपका बहुत स्वागत। हमारे साथ फरहत रईस खान साहब हैं, ये प्रवक्ता हैं पीएसपीएल के, आपका भी बहुत स्वागत। आपको चुनाव चिन्ह चाबी मिल गई है, इसके लिए भी आपका बहुत स्वागत। और हमारे ब्यूरो चीफ बीरेन्द्र सिंह हैं, आपका भी बहुत स्वागत। और साथ ही साथ तमाम खास मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे। ओपी पांडे जी, आप जरा ये बताइए कि चुनाव तो बेहद करीब है, ऐसे में गठबंधन भी हो गया है, सपा बसपा एक आ गए हैं, आपको टक्कर देने के लिए आप कहते हैं कि इक्यावन फीसदी की लड़ाई है, लेकिन उनचास इन लोगों को दे दिए हैं, तो टक्कर तो अब मिलनी स्वाभाविक है, चूंकि दो दल भी एक साथ आ गए हैं।
नहीं नहीं देखिए नहीं देखिए राहुल जी, उनचास में कई लोग बटे हुए हैं।
कैसे निपटेंगे? हम्म।
उनचास में कांग्रेस भी है, उनचास में शिवपाल जी भी हैं, उनचास में अखिलेश यादव भी हैं कुछ और भी पीस पार्टी से लेकर तमाम छोटे पार्टियाँ आ सकती है।
शिवपाल जी की बड़ी फ़िक्र रहती है आपको।
तो नहीं, हम तो सबकी फ़िक्र करते हैं। देखिए, हम लोग सबका साथ, सबका विकास, तो हम लोग तो भारतीय जनता पार्टी इकलौती पार्टी है जो सबकी फ़िक्र करती है।
हम्म।
बाकी पार्टियाँ अपने परिवार की फ़िक्र करती हैं, अपने जात का फ़िक्र करती हैं, अपने संप्रदाय का फ़िक्र करती हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी इकलौती पार्टी है जो देश का फ़िक्र करता है और सभी नागरिकों की फ़िक्र करती है।
हम्म।
तो इसलिए हमारे लिए जब इक्यावन साथ हैं तो उनचास में चाहे कितना करें, अगर उनचास एक साथ रहें तो भी इक्यावन से जीतेंगे, उनचास में चार टुकड़े हो जाएँगे तो भी इक्यावन से जीतेंगे।
हम्म। ठीक है।
तो इक्यावन जब आप हो गए तो कोई संकट नहीं है, तो हमारे सामने कोई संकट नहीं है। बाकी लोग अपने अस्तित्व, देखिए उत्तर प्रदेश में ये हो गया है कि जो परिवारवादी और जातिवादी दल है अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। देखिए आज जो है जयंत चौधरी की यही स्थिति हो गई है।
हम्म।
कभी चौधरी चरण सिंह जी कितने बड़े नेता हुआ करते थे, पूरे हिंदी बेल्ट के उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, तमाम राज्यों के बड़े नेता हुआ करते थे।
हम्म।
सिकुड़ते सिकुड़ते पहले अजीत सिंह जी कहाँ शुरू किए, कहाँ पहुँचे हैं, जयंत चौधरी अब दो सीट पर आ गए हैं। उसी तरह से मुलायम सिंह यादव किसी समय बहुत बड़े नेता, एक मिनट में अपनी बात पूरा, मुलायम सिंह यादव बहुत बड़े नेता हुआ करते थे, कभी मायावती की डेढ़ी सीटों पर लड़ते थे।
अच्छा आपकी तैयारी पूरी है कि गठबंधन के बाद कुछ बदला है? हम्म। हम्म।
आज किस तरह से अखिलेश यादव ने समर्पण किया है और यहाँ तक समर्पण कर दिया कि अखिलेश यादव अब पढ़ के बोलने लगे।
हम्म।
पहले अखिलेश यादव पढ़ के नहीं बोला करते थे।
यानी ये ओपी पांडे जी, यानी मैं ये मानूं कि आप दूसरे दलों को कोस कोस कर 2019 के बीच में जाएँगे।
जी नहीं, हमने पहले बताया हमने इक्यावन परसेंट तैयारी कर ली है, तो हमारी तैयारी तो पूरी है, क्योंकि जब इक्यावन आप हो गए तो उनचास में कितने टुकड़े हों, ज़्यादा टुकड़े होंगे ज़्यादा बड़ी हार होगी, छोटे टुकड़े होंगे छोटी हार होगी।
अच्छा। हम्म। अच्छा ये टुकड़े करने की नौबत क्यों आई? क्योंकि आप तो कहते हैं सबका साथ सबका विकास, आपकी योजनाओं का लाभ सबको मिल रहा है सौ फ़ीसदी जनता को, तो ये टुकड़ों में बांट क्यों लिया है अपनी सहूलियत के हिसाब से आपने?
नहीं नहीं, हमने नहीं,
क्यों छोड़ दिया है सपा, बसपा और पीएसपीएल के लिए और आम आदमी पार्टी के लिए, इन लोगों के लिए क्यों छोड़ दिया है और तमाम दलों के लिए?
नहीं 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 राहुल जी, देखिए भारतीय राजनीति को जब आप देखेंगे कि आप उन्नीस सौ नवासी में देखिए, जब से कांग्रेस को रिप्लेस किया गया था तो उसमें चार पांच राष्ट्रीय दल हुआ करते थे।
हम्म।
एक तरफ कांग्रेस थी, एक तरफ भारतीय जनता पार्टी थी, जनता दल था, बाद में लो, लोक दल आया, दोनों कम्युनिस्ट पार्टियां थी, तो वो सब मिल करके धीरे धीरे सब समाप्त होते गए।
हम्म। ठीक है।
आज की डेट में दो ही राष्ट्रीय दल बचे हैं, भारतीय जनता पार्टी बची है और कांग्रेस भी छोटे दल के रूप में, राष्ट्रीय दल के रूप में बची है।
हम्म।
बाकी दल सब खत्म हो गए, धीरे धीरे खत्म होते जा रहे हैं।
हम्म।
वह कांग्रेस की स्थिति खराब हो तो भारतीय जनता पार्टी ने अपनी स्थिति उन्नीस सौ नवासी से, उन्नीस सौ नवासी चुनाव पहले हमारे पास दो सीटें थी, फिर दो से नवासी हुए, नवासी एक सौ उन्नीस हुए, एक सौ उन्नीस एक सौ साठ हुए, एक सौ साठ एक सौ बयासी हुए, फिर एक सौ बयासी से चलते हुए हम दो सौ बयासी तक पहुँचे हैं।
अच्छा। ठीक है।
और इस बार हम तीन सौ ऊपर पहली बार जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी पहली बार।
अच्छा ये ये उत्तर प्रदेश में आप लोग कह रहे हैं तिहत्तर प्लस, लेकिन आपके जो दल हैं, जो सहयोगी दल है, वो तो आपसे नाराज हैं, आपको बात बात पर आंखें दिखा देते हैं और अभी भी चुनाव करीब है, सब कुछ मैनेज ही नहीं हो रहा है, उन्हें आप मना ही नहीं पा रहे हैं।
जी अरे राहुल जी देखिए, हम लोग हम लोग संयुक्त परिवार वाले हैं, हम देखते हैं कि हमारे घर में अगर सास बहू की लड़ाई चलती रहती है, लेकिन कभी भी बाहर वाले के साथ एक रहते हैं तो हमारे जो सहयोगी दल सब एक साथ रहेंगे, हम लोग मिल के लड़ेंगे और मजबूती से लड़ेंगे और तिहत्तर से ज़्यादा सीटें जीतेंगे।
हम्म हम्म।
हम खुद बहत्तर या उससे ज़्यादा जीतेंगे और सहयोगी दल भी।
तिहत्तर फरहत रईस खान साहब, आपकी क्या तैयारी है 2019 में, कैसे आप चुनाव लड़ेंगे? चाबी चुनाव चिन्ह तो मिल गया है, ओपी पांडे जी आपकी प्रशंसा भी कर रहे हैं, कह रहे हैं कि शिवपाल यादव का भी दल है, बात बात पे आपका जिक्र कर देते हैं, इतनी मेहरबानी क्यों?
देखिए देखिए हमारे देखिए हमारे नेता माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ने प्रदेश कार्यकारिणी और पूरे ज़िले कार्यकारिणी और बूथ लेवल पे सारी जिम्मेदारियाँ लोगों को बांट दी है।
हम्म हम्म
और जितना भी हमारा कार्यकर्ता है वो उत्साहित है। जो हमारा बेसिक वोटर है, जितना भी वोटर है, उन सब के लिए हम लोग काम कर रहे हैं और डोर टू डोर जाने की भी तैयारी कर रहे हैं। अभी इन्होंने एक बात कही थी, सबका साथ सबका विकास भारतीय जनता पार्टी करती है।
हम्म
कैसी बात करते हैं ये? कैसी बात करते हैं? कौन से मुसलमानों का विकास की बात करते हैं?
अरे आरक्षण दे दिया आपको, आपको आरक्षण दे दिया,
आपने क्या कहा? आपने क्या कहा था? ईद ईद और बकरीद भूल गए? हम नहीं मनाते हैं।
फरहत जी आरक्षण दे दिया आपको।
नहीं आ, हम आप क्या हमें आरक्षण देंगे? आप हमें क्या आरक्षण देंगे?
अरे हमने दे दिया, जितने बचे थे सबको दे दिया।
आपका तो सिर्फ़ काम हमारा ही नाम लेकर के आपको बदनाम करना है, यही आपका काम है। और टुकड़े शब्द का इस्तेमाल आपने सुना भी, आपने सुना भी टुकड़े, इन्हें यही शब्द अच्छा लगता है, टुकड़े।
अरे क्या आप केवल आपकी पार्टी केवल मुसलमान है? हमारा मतलब मुसलमान नहीं, आपकी पार्टी केवल
हम्म
टुकड़े का ना इन्होंने
मुसलमान है?
हम्म
टुकड़े, टुकड़े शब्द का इस्तेमाल किया था ना।
ये बताइए आपकी पार्टी केवल मुसलमान है?
सुनिए, टुकड़े का मतलब ये होता है बांटना।
फरहत जी आपकी पार्टी केवल मुसलमान है?
इन्होंने हमेशा जीवन भर बांटा, अब देश को बांटने की तैयारी कर रहे हैं। कभी हिंदू को मुसलमान से बांटते हैं और परिवार में बांट कर आते हैं, और यही इनका काम है। इनकी कोई भी किसी भी तरीके से तैयारी नहीं है। और जिस तरीके इक्यावन परसेंट वोटिंग की बात कर रहे हैं, ये देखिए भाई बावन भी कर सकते थे, चौवन भी कर सकते थे।
हम्म हम्म
हमें तो कहीं ना कहीं ऐसा प्रतीत होने लगा, क्या ईवीएम सेट कर लिया आपने क्या, जो सिर्फ इक्यावन की बात करते हैं, आप पचास की करते, बावन की करते।
हम्म। नहीं, आप इतने आत्मविश्वास से कैसे कहते हैं कि आपके बिना कोई सरकार बनेगी ही नहीं? इसके पीछे क्या वजह है, कैसे काम कर रहे हैं आप लोग?
देखिए निश्चित देखिए निश्चित तौर पर हमारे नेता माननीय शिवपाल सिंह यादव जी का इतिहास शानदार है।
हम्म
और आंदोलन के नाम पर अगर उत्तर प्रदेश में जितने भी नेता आज हैं, अगर प्रमुख अगर देखा जाएगा तो माननीय शिवपाल सिंह यादव जी हैं।
हम्म
चाहे वो आंदोलन के नाम से देखे जाएँगे, चाहे वो विकास के नाम पे देखे जाएँगे, ये जो, जो रोडों का जाल बिछा हुआ उत्तर प्रदेश में दिखाई देता है आपको, ये माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ही की देन है।
हम्म।
अब हम वेंटिलेटर का सहारे की बात नहीं करते हैं, हम ग्राउंड लेवल पे काम करने की बात करते हैं।
अच्छा, आप कुछ लोगों के साथ लड़ेंगे क्या चुनाव? फरहत साहब, कुछ लोगों के साथ चुनाव लड़ेंगे क्या आप लोग?
देखिए शीर्ष नेतृत्व तय कर रहा है, अगर गठबंधन का दौर है निश्चित तौर पे हम भी प्रयासरत हैं कि गठबंधन हो जाएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, लेकिन हमारी तैयारी अस्सी सीटों पे पूरी चल रही है।
अच्छा, सब गठबंधन कर रहे हैं तो आप भी गठबंधन किसी न किसी के साथ करेंगे।
नहीं गठबंधन देखिए ऐसा है, भारत सन सत एक मिनट, सन सत्तर में आज से सत्तर साल पहले की बात है, देश को आज़ाद सबने मिल करके कराया, हिंदू ने, मुसलमान ने, सिख में, ईसाई में।
अच्छा, बीजेपी कहे तो साथ लाए। हम्म हम्म।
जो देश को चलाने वाली ताकतें हैं उनको भारतीय जनता पार्टी ने लगभग खत्म कर दिया है।
अच्छा।
चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो आरबीआई हो, सब जनता जानती है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को रोड पे आ गए। तो उन सारी चीजों के लिए, देश को बचाने के लिए अगर गठबंधन की जरूरत पड़ेगी तो निश्चित तौर पर हम गठबंधन करने के लिए तैयार होंगे।
तो गठबंधन आप बीजेपी से तो करेंगे नहीं, चूँकि उनसे बात बनेगी नहीं, यानी कांग्रेस कांग्रेस का एक
नहीं, बीजेपी तो हम पूरा जिंदगी जिसका हमने विरोध किया है, हम केवल भारतीय जनता पार्टी की नीतियों के, के खिलाफ हमेशा रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का विरोध हमारा उद्देश्य।
हम्म। हम्म। ओपी पांडे जी बोलिए,
नहीं देखिए अब ये
ये तो सबका साथ सबका विकास के आपके नारों को झुटला रहे हैं, यहाँ बैठ कर ये आपके सामने।
नहीं नहीं ये ये कह रहे हैं कि हमको अलग, ये क्या मुसलमानों की पार्टी है इनकी केवल कि हमको अलग कर दिए?
हम्म।
भाई ये तो पहले क्लियर कर लें भाई।
किसको अलग कर दिया?
हम्म।
हम तो देखिए सबका साथ, अभी हमने दस परसेंट आरक्षण का आदेश किया है, दस परसेंट
अरे आप केवल ये, आप केवल आ, आप आप केवल ये बताइए, आपके योगी जी क्या कहते हैं ईद के लिए? हम ईद नहीं मनाते हैं।
क्या? अरे क्यों मनाएँगे तो योगी जी?
ये देखिए, अरे मुख्यमंत्री तो आप सबके हैं, मुख्यमंत्री तो आप सबके हैं।
भाई युद्ध मुसलमानों त्योहार मुसलमान मनाएँगे। अरे मुख्यमंत्री है क्या नमाज पढ़ने लगे मुख्यमंत्री हैं?
नहीं, मुख्यमंत्री तो आप सबके हैं। किसके?
अरे मुख्यमंत्री सबके, इसका मतलब नमाज पढ़ने लगे मुख्यमंत्री होकर के।
अरे नमाज पढ़ने के लिए थोड़ी कहा जाता है यहाँ पे।
चलिए वीरेंद्र जी भी हमारे ब्यूरो चीफ भी जुड़े हुए हैं।
दामा
वीरेंद्र जी, मैं
भाई भाई
आप
आपसे जानना चाहूँ,
मुख्यमंत्री हैं तो नमाज
आप आप
एक मिनट,
पढ़ने लगेंगे।
दामाद बनाते हैं।
अभी आप लोग स्क्रीन पर नहीं है।
भाई भाई हम मुख्यमंत्री हैं, सबका सम्मान करते हैं, सब अपना त्यौहार मनाएँ।
वीरेंद्र जी जरा मैं आपसे समझना चाहूँगा कि ये 2019 का चुनाव किन किन असल मुद्दों पर लड़ा जाएगा? जो क्या विकास वाकई लड़ा जाएगा मुद्दे पर, या फिर बांटने की रणनीति जो बार बार फरहत रईस खान साहब भी कर रहे हैं और ओपी पांडे साहब कह रहे हैं कि इक्यावन और उनचास, ये कौन सा लॉजिक है, मैं समझ नहीं पा रहा हूं।
देखिए राहुल, चुनाव में जिस तरह से अब शुरुआत हो गई है और एक दूसरे के लिए आरोप प्रत्यारोप का दौर भी शुरू हो गया है, तो जो हमारे साथ है वो अच्छा है, जो तुम्हारे साथ है वो गंदा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उसको बताएंगे कि वो अपनी उनकी विरासत सिकुड़ गई, वो ख़त्म हो गए और उनको कोई पुरसा हाल नहीं है। तो ये सब उपहास राजनीति में एक दूसरे का चलेगा।
हम्म।
लेकिन जो मायावती अखिलेश यादव का गठबंधन बना, जिसमें आरएलडी की बात आ रही है, देखिए तैयारी और हवा और ये कहा जाए कि जो माहौल है अगर उसको आप भांप लें तो ज़मीन पर ज़्यादा अच्छा मुकाबला करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
बहुत बार 2014 में मोदी की आंधी थी, इस देश में किसने स्वीकार नहीं किया उसको, लेकिन आज सत्ता में के खिलाफ हवा है, आज आपके साथ एंटी इनकम्बेंसी है, पाँच साल आपकी सरकार को हो गए, तमाम सारे आपसे जवाब मांगे जा रहे हैं, तो वो भी जनता उसको कसौटी पे कसेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अखिलेश यादव मिले, मायावती मिले, चाहे अब ये कह रहे हैं कि अखिलेश यादव पहले बिना पढ़े बोलते थे, अब पढ़ के बोलने लगे।
हम्म।
पहले वो कपड़ा उतार के नहाते थे, अब कपड़ा पहन के नहाने लगे, अब नहाने के बाद कपड़ा पहनने लगे। ये सब कोई मतलब है इसका राजनीति में?
अरे मतलब इस बात का है कि आपको चुनौती बहुत कठी कड़ी मिल रही है और उस चुनौती से आप निपट नहीं पा रहे हैं।
हम्म।
आपके पास उपलब्धियाँ हैं दोनों राज्यों देश में प्रदेश में आपकी सरकार है। और आप बताओ ना कि हमारे पास ये है, तुम लोग, तुमने ये लूट की थी, तुमने ये भ्रष्टाचार किया था, इस मामले में हमने समाजवादी पार्टी के इन नेताओं को जेल भेज दिया, हमने समाजवादी पार्टी के इस भ्रष्टाचार पर यह कार्रवाई कर दी, हमने उत्तर प्रदेश के इतने बेरोजगारों को ये नौकरी दे दी।
ओ ओपी पांडे जी आप बताइए इसका जवाब दीजिए ना। आपके पास तो कहने को कुछ नहीं, खूब रॉबर्ट वाड्रा, खूब रॉबर्ट वाड्रा, खूब रॉबर्ट वाड्रा कह दिया, लेकिन वो कहाँ है? जेल में तो नहीं है। आपने तो कहा था। ऐसे में तो जनता सवाल पूछेगी जो हमारे ब्यूरो चीफ कह रहे हैं, बहुत स्वाभाविक है, ये जनता के सवाल है।
नहीं नहीं राहुल जी, आप किसी गाँव में चले जाइए, किसी गरीब आदमी की दुकान चले जाइए, किसी सब्जी मंडी में चले जाइए, आप किसी आदमी से बात करिए तो बताएँगे मोदी बहुत बढ़िया कर रहे हैं।
अच्छा चलिए विकास पर आप आए, हाँ ठीक है,
तो चार उपचुनाव कहे हार गए आप?
जितने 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 गड़बड़ लोग थे सबको
विकास की मैं आपको
चार उपचुनाव फिर कहे हार गए?
दे देखो उपचुनाव चुनाव का अंतर होता है वीरेंद्र जी, चुनाव और उपचुनाव का अंतर होता है।
शैलेंद्र भाई बात बताऊँ, जो गाँव उन्होंने गोद लिए थे वो जमीन पे खड़े नहीं हो पाए, उससे पहले ही मर गए। और मोदी जी बनारस छोड़ के भाग रहे हैं, कहां पर जा रहे हैं मोदी जी?
चुनाव हम जीतेंगे क्योंकि चुनाव में जो कुछ हमें सीट मिली हम उसको ठीक लिए।
कहां चुनाव लड़ेंगे आप इतना बता दीजिए जरा। मोदी जी बनारस से लड़ेंगे?
चलिए वो वो उनकी बाद में उनसे पूछ लेंगे।
नहीं नहीं, इनको चलाने दीजिए आप, बहस इनको चलाने दीजिए।
मनोज जी भी हमारे साथ जुड़े हैं। मनोज जी सब कुछ ठीक है गठबंधन में? सुनने में आया कि पहले दिल्ली में मुलाकात होनी थी, फिर लखनऊ में मुलाकात हो रही है, सब कुछ ठीक है, सामान्य है, दो सीटों पर सब मामला तय हो जाएगा ना?
देखिए, दो सीटें हो, तीन हो, चार हो, पाँच हो, छः हो, वो अपनी जगह पे है।
अच्छा।
निश्चित तौर पे वो जो आरएलडी है वो कहीं से भी बाहर नहीं है। और साथ मेरे ख्याल से मैंने इस डिबेट में पहले भी कहा है कई चैनलों पे, जिस दिन ये बहस हो रही थी कि आरएलडी बाहर हो जाएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है।
अच्छा। हम्म
निश्चित रूप से बातचीत होगी, मैंने कहा था दूसरे दौर की भी बात होगी, और मैं आपको बता दे रहा हूँ अभी तीसरे और चौथे दौर की भी, भी बातें होंगी, उसमें हो सकता है तमाम राजनीतिक दल और भी हों। मैं ये बात इसलिए कर, बिल्कुल माहौल क्या, अरे राजनीति चुनाव आ गया है, अब चुनाव आ गया है तो चुनाव के हिसाब से ही तो सारी प्रक्रिया होंगी।
यानी माहौल बनाए रहेंगे आप। हम्म तो आप तो कह दिए ना पांचवा दौर।
अब हम बीजेपी वाले तो है नहीं कि हम कहें नहीं इनका गठबंधन नहीं ठीक, इनका गठबंधन बेमेल है, इनका गठबंधन सांप छछूंदर का है।
हम्म
हम इनके गठबंधन पे कोई टिप्पणी नहीं करेंगे। जानते हैं क्यों? क्योंकि हमारा संविधान इस बात की इजाजत देता है कि आप अकेले लड़ो, दस लोगों के साथ लड़ो, किसी को दस सीटें दो, खुद एक सीट पे लड़ो, ये सारी चीजें जायज हैं, संवैधानिक हैं, इसलिए इस पर टिप्पणी करना मूर्खतापूर्वक बात होगी। खैर मैं मूर्खों से और कुछ उम्मीद कर भी नहीं सकता, वो ऐसी ही प्रक्रिया करेंगे, चूंकि पास उनके पास दे जुमला दे जुमला दे जुमला, इसके अलावा था भी नहीं कुछ।
हम्म
जब जुमले ही थे तो अब क्या बताएंगे, अब मुझ में कमी निकालेंगे, आपके चैनल में हो सकता है कभी कोई ऐसी बात कह देंगे आप तो आप में कमी निकालेंगे।
हम्म
वो खुद का एनालिसिस, खुद की अकाउंटेबिलिटीज, जो उनकी लाइबिलिटीज जनता ने उनको पांच साल के लिए दी थी, उस पर कोई बात नहीं करेंगे। अगर करना होता तो एक महत्वपूर्ण बात, आज एक विश्व हिंदू परिषद के पूर्व राष्ट्र जो अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष थे उनकी मृत्यु हुई।
हम्म
मैं बड़ा हतप्रभ हो गया कि उनकी मृत्यु पे उन्हीं की पार्टी के मौजूदा उपाध्यक्ष, प्रवक्ता और नेता तमाम मंदिर की बात कर रहे हैं। सोचिए कि एक व्यक्ति दुनिया से चला गया और विश्व हिंदू परिषद के लोगों को वो वहां मंदिर भुना रहे हैं कि उनकी इच्छा थी। अरे निश्चित तौर पे हर इंसान की इच्छा है, लेकिन आज उन्होंने दुनिया छोड़ी है, आज दुख का समय है। आप दुख व्यक्त कर लीजिए कि डालमिया साहब अब इस दुनिया में नहीं है।
अच्छा।
हम उनकी तमाम सारी बातों को मद्देनजर ध्यान में रखते हुए उनकी आत्मा की शांति के लिए काम करेंगे। लेकिन नहीं, मंदिर मंदिर मंदिर, ये वो लोग हैं जिनके पास भगवान को बेचने के अलावा राहुल जी कुछ भी नहीं, ये सिर्फ बेचते हैं बस।
ओपी पांडे जी, अब मनोज यादव जी अच्छा बोल ही रहे हैं कि जो कह रहे हैं इनमें कुछ सच्चाई भी है?
ये तो आप इनकी बॉडी लैंग्वेज से ही देख रहे हैं।
नहीं तो आप बताइए ना, आपको भी तो पूरा मौका दिया गया है।
नहीं नहीं, ये बताइए, विष्णु हरि डालमिया जी नब्बे साल से ज़्यादा उनकी उम्र थी, पूरे जीवन उन्होंने मंदिर के लिए संघर्ष किया।
हम्म।
उनकी इच्छा थी कि अयोध्या में मंदिर बने, मथुरा में मंदिर बने, मथुरा ट्रस्ट के भी वो पदाधिकारी रहे हैं।
नहीं, जो गठबंधन पे कमेंट किया है तो ठीक है। हाँ। हम्म।
तो डालमिया जी की इच्छा मंदिर नहीं होगी तो किसकी इच्छा होगी?
हम्म।
वे आजम खान की इच्छा होगी नहीं मंदिर बने।
नहीं, गठबंधन पर जो कमेंट किया ठीक है, आ जाएंगे इस पर।
भाई मंदिर बनने की इच्छा तो डालमिया जी की होगी और निश्चित रूप से उनकी इच्छा है। देखिए अशोक सिंघल जी चले गए राम जन्मभूमि आंदोलन के लिए, आपको याद होगा जब इन लोगों ने गोली चलवाई थी मुलायम सिंह ने कार सेवकों पर, किस तरह से खून बह रहा था उनके सिर से,
हम्म।
मध्य प्रदेश में किसानों पे आपने फूल बरसाए थे, गुलाब का फूल, कमल का फूल, रतौंधी का फूल, दिनौंधी का फूल, कौन सा फूल आपने बछाया था बताइए ना?
अशोक सिंघल जी से सिर से। अब इस माहौल में नहीं बोल सकता हूँ मैं।
किस लिए गोलियां चलवाई थी मध्य प्रदेश में? परिणाम भी सामने आ गए। मुझे कहने की बात बहुत ज्यादा वो नहीं है, लेकिन आप
बोलना होगा।
नहीं, आपका भी परिणाम सामने हमारा भी सामने है।
इस तरह की बात करोगे, क्या किया था आपने?
आ, आप सवा दो सौ सीट से पैंतालीस पर आ गए थे।
आपने क्यों किसानों, वो तो हिंदू थे, हिंदू थे वो, किसान हिंदू नहीं थे क्या?
आ, आप सवा दो सौ सीट से पैंतालीस सीट पाए हैं, ठीक है।
तो आपको दर्द हो रहा है क्या?
मध्य प्रदेश में हमें कांग्रेस से
आपको तो
नहीं मनोज जी, बहुत,
ज़्यादा वोट मिला है
खुशी होनी चाहिए, आपको
मनोज जी आपने बड़ा
और आपको दो सीट
खुशी
विकास किया था। एक
मिली है
होनी चाहिए
मिनट
केवल।
भाई।
आप इतना उछलिए मत, आपको 230 में से एक
मनोज जी, आपने, मनोज जी आपने, आपने बहुत
जी
सीट मिली है।
विकास किया था जब आपकी सरकार थी, तो आपको बैसाखी का सहारा क्यों लेना पड़ा?
जी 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 जी। कौन सी बैसाखी?
नहीं नहीं, साथ क्यों आना पड़ा? अकेले क्यों नहीं लड़ रहे हैं अस्सी लोकसभा सीट पर? जैसे आपके बगल में बैठे हैं पीएसपीएल के नेता।
अरे आप अंतरराष्ट्रीय पार्टी से पूछिए कि उनको राजभर जी की, अपना दल जी की, फलाने जी की, धमाके जी की इतनी जरूरतें क्यों पड़ रही है?
अरे वो तो, वो तो सब, वो तो सब जानते हैं।
वो तो अंतरराष्ट्रीय पार्टी है, Modi is brand of Indian politics. अगर वो एक ब्रांड है तो उनको क्या जरूरत है?
नहीं, वो तो सबको साथ लेकर चलते हैं ना।
हम तो एक प्रदेश के छोटे राजनीतिक दल हैं, उसमें कई क्षेत्रीय दल हैं। हमारे बगल में पीएसपी भी एक नया क्षेत्रीय दल आ गया, इससे पहले बीएसपी भी थी, आरएलडी भी
हम्म।
नहीं राहुल जी देखो, इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया कि इनकी औकात पीएसपी के आसपास है, बराबर ही है।
थी, तमाम सारी पार्टियां थी।
भाई पीएसपी और ये बराबर ही है, इन, इन, इन्होंने एक्सेप्ट
आप हमारी औकात का पैमाना न नापिए, नहीं आप
ओपी पांडे जी,
कर लिया
ऐसा डूबेंगे
औकात जैसे शब्दों का
आपके सामने।
कि
इस्तेमाल ना करें।
आप आपके सामने जो है
डूबते डूबते आपको जमीन भी नहीं मुदस्सर
अंशु जी,
इन दोनों
होगी।
अंशु, अंशु अवस्थी भी जुड़ गए हैं, जरा इनसे भी बात कर लेते हैं।
लोगों ने बराबर कर लिया।
अंशु जी, आपके यहाँ मीटिंग तो चली रही है, लेकिन मैं जानना ही चाहूंगा कि आपने एक माहौल बनाया पूरे देश में कि हम लोग मोदी के खिलाफ लड़ेंगे, साथ मिलकर लड़ेंगे, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो आपको साथ मिला नहीं। अब आपकी क्या रणनीति होगी? चूंकि हम लोग बहस ही इसी आज मुद्दे पर कर रहे हैं कि 2019 में आपकी कितनी तैयारी है और किसे साथ लेकर चलेंगे? अकेले लड़ रहे हैं उत्तर प्रदेश में?
देखिए राहुल जी, हम मोदी और बीजेपी सरकार के खिलाफ लड़ रहे हैं और उत्तर प्रदेश और देश के लोगों के साथ लड़ रहे हैं, ये ध्यान रखना होगा।
अच्छा।
मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ हो चाहे दूसरे राज्य हो जहां पर हमको सफलता मिली, और निश्चित तौर से उत्तर प्रदेश में भी हम लड़ रहे हैं। कौन कह रहा कि बीजेपी के खिलाफ नहीं लड़ रहे हैं? अरे हम ही हैं जो लड़ रहे हैं, हम ही हैं जो हमारे पास विकल्प है।
हम्म।
हम तो अनुरोध करते हैं दूसरे जो साथी चुनाव लड़ रहे हैं, सभी को आज़ादी है।
हम्म।
देश में एक हजार से ज़्यादा पार्टियां हैं राहुल जी, सभी को स्वतंत्रता ही है।
हम्म।
बाबा साहब के बनाए, पंडित जवाहरलाल नेहरू के बनाए उन महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों के बनाए संविधान ने अधिकार दिया है कि कोई वोट डाले, पार्टी बनाए, चुनाव लड़े, सभी को अधिकार है, सभी अपना विजन लेके जाते हैं। कांग्रेस पार्टी अपने मुद्दों पर हमेशा उन्नीस सौ सैंतालीस से अब तक जनता का आशीर्वाद प्राप्त करते हुए आई है और हम फिर से उन्हीं मुद्दों को लेकर जाएंगे कि किसानों का कर्जा माफ होना चाहिए, स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट की सिफारिशें लागू होनी चाहिए, नौजवानों को रोज रोजगार मिलना चाहिए और जुमलेबाजी बंद होनी चाहिए।
हम्म।
देश में जो संवैधानिक संस्थाएं हैं जिनको बीजेपी सरकार तार तार कर रही वो बंद होना चाहिए।
हम्म।
तो बीजेपी सरकार का सिर्फ और सिर्फ विकल्प कांग्रेस पार्टी है, ये पूरा देश जानता है। जब लोकसभा के चुनाव आते हैं, आप कभी भी ग्रामीण क्षेत्र में जाइए, कहीं पर भी जाइए, इसीलिए जब भी क्षेत्रीय चुनाव हुए हम कमजोर, मैं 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 10 सेकंड मेरी बात पूरी कर दूं, आपका जवाब उसी में आ जाएगा।
हम्म। अच्छा, जो आपके साथ लोग बैठे हैं ये पीएसपीएल और सपा, हाँ। हाँ।
जब भी क्षेत्रीय चुनाव हुए जनता ने हमको जनादेश कम दिया, लेकिन जब भी लोकसभा चुनाव हुए तो आप याद करिए 27 हमारे विधायक हुआ करते थे और 22 लोकसभा। हम फिर से उम्मीद करते हैं कि 2019 के चुनाव में हमको 2009 में जो परिणाम थे उससे दुगुनी सीटें जनता देगी।
हम्म। मनोज जी 2009 वाला इतिहास दोहरा दोहराना चाह रहे हैं
आपके ज़ीरो सांसद भी रह चुके हैं उत्तर प्रदेश में।
जी।
भाई? 2009 वाला
आपकी तो
ज़ीरो सांसद भी
इतिहास,
देखिए, निश्चित
पैदाइश अभी हुई है,
कांग्रेस में रह चुके हैं।
तौर पे मैं
अंशु अवस्थी की तैयारी तैयारी
आप तो उन्नीस सौ
इसी
पूरी है?
चौरासी में पैदा हुए इसलिए उसकी कोई
पे टिप्पणी करना चाह रहा था।
हाँ।
मैं कांग्रेस के प्रवक्ता ने बिल्कुल सही बात कही और
चर्चा ही नहीं।
हम्म।
मैं इस बात का समर्थन करता हूं कि उन्होंने तीन राज्यों में बम्पर तरीके से जीत हासिल की, कहीं बड़ी, कहीं छोटी, कहीं मंझली, कहीं संझली, कुछ जीते रहे।
हम्म। कहीं आपके सहयोग से?
अरे ठीक है, उसी को मैंने कहा कहीं मंझली जीत बीच वाली है, कहीं किसी
अच्छा।
नहीं, हम विरोध नहीं करते, समान विचारधारा के लोगों का स्वागत है।
सहारे, कहीं किसी। तो अगर कांग्रेस अपने रिवाइवल पे तीन तीन राज्यों में जीत गई तो निश्चित तौर पे उसको अकेले लड़ना चाहिए और उत्तर प्रदेश में उनका इतिहास अच्छा रहा है, बुरा नहीं रहा है।
हम्म।
लेकिन चूंकि हमारी एक अपने विजन है और वो विजन ये है, कांग्रेस पता नहीं किस तरीके से बीएसपी को, बीजेपी को हराना चाहती है।
हम्म।
हमारा बिल्कुल क्लियर कट है, मेंशन है जनता के बीच में, हम इन्हें शून्य तक ले जाएंगे, शून्य तक उत्तर प्रदेश में।
अच्छा,
देखिए राहुल जी, एक चीज और हम कह दें,
क्या किसको किसको ले जाएंगे शून्य तक आप?
बीजेपी को,
राहुल जी
अच्छा, बीजेपी, हाँ।
बीजेपी को हम
एक चीज हम और
नहीं,
शून्य
जोड़ दें,
शून्य पर तो ये लोग जा रहे हैं।
तक ले जाएंगे। ये हमारा पहला और अंतिम शपथ है,
चलिए मैं अंशु जी आपके पास आ
बीजेपी क्या
विकल्प है,
रहा हूं।
मैं 10 सेकंड
देखिए
सोच
पास तो
इन्होंने,
है,
जाएगा।
मैं 10 सेकंड रिएक्ट कर दूं।
समझ है।
देखिए एक चीज समझ लीजिए, हम सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को हराना ही नहीं चाहते, इस देश को एक विकल्प देना चाहते हैं।
ठीक है बोलिए। हाँ। हम्म।
कांग्रेस पार्टी इस देश का राष्ट्रीय स्तर पर विकल्प है, लोकसभा चुनाव में विकल्प है। ये देश के 130 करोड़ लोग जानते हैं और इसी में हमको 2019 में आशीर्वाद मिलेगा। निश्चित तौर से हम सबसे बड़ी पार्टी उत्तर प्रदेश की होंगे।
अच्छा इनके दावों में कितनी हकीकत है ओपी पांडे जी? ये तो देखिए खुलेआम चुनौती दे रहे हैं, आपके बूथ लेवल पर लोग हैं, लगातार मेहनत कर रहे हैं, ये तो ऐसे खुलेआम कह रहे हैं।
देखिए राहुल जी राहुल जी जो पिछले नहीं नहीं राहुल जी जो पिछला चुनाव हुआ था तो उसमें कांग्रेस के परिवार के दो लोग जीते थे राहुल जी सोनिया जी और मुलायम सिंह परिवार के पाँच लोग जीते थे।
हम्म अच्छा,
अभी आप कल आए हैं उन्नीस सौ चौरासी में, इतना घमंड हो गया आपको।
और बीच में अट्ठानवे बीच में अट्ठानवे में ऐसा चुनाव हुआ था जिसमें लाइब्रेरी और
नहीं ज़रूरी होना ज़रूरी है।
अट्ठानवे में कितनी सीटें थी
इनका
अमेठी हार गए थे।
आप बताइए ओम प्रकाश पांडे जी।
घमंड न खत्म हो।
अट्ठानवे हमारी सरकार बनी थी
नहीं,
ओपी पांडे जी का
और
एक मिनट,
अगर
उत्तर प्रदेश में अट्ठावन
मैं मैं
घमंड खत्म हो गया ना
सीटें थी हमारी आपकी ज़ीरो थी
इनसे अनुरोध करता हूँ,
तब तो ये चुनाव जीत लेंगे।
आपकी ज़ीरो थी।
मनोज भाई,
हाँ।
अट्ठानवे
मैं इनसे अनुरोध
मैं
रिपीट होने जा रहा है
करता हूँ,
मैं आ रहा हूं,
ये भी ज़ीरो होंगे ये भी ज़ीरो होंगे।
अट्ठानवे में इनकी कितनी सीटें थी ये बता दें,
अरे
हम
कितनी
नहीं नहीं,
ये दो वाले
हमारे एक
सीटें आपकी थी?
हैं ये दो वाले
सौ बयासी सीटें थी।
अपनी अपनी बारी से
हैं।
उत्तर प्रदेश में आपको छप्पन सीटें
अट्ठावन
चौरासी में
चलिए चलिए
मिली थी।
भी दो थे।
एक मिनट।
उत्तर
अब देखिए हम लोग
अट्ठावन थी अट्ठावन थी।
प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठानवे में छप्पन सीटें मिली
अंशु जी, अंशु जी
अट्ठावन थी वो
थी, फिर
और ओपी पांडे जी,
आपकी ज़ीरो थी
2004 में 10 क्यों रह गई?
अब देखिए अब
आपकी ज़ीरो थी
अरे आपकी जुमलेबाजी जनता देख
सीधे बहस पर आते हैं।
आपकी ज़ीरो थी।
चुकी है।
ठीक है, जुमलेबाजी देख चुकी होगी।
तो हम हम दस से फिर तिहत्तर तक आ गए हैं।
ओपी पांडे जी एक मिनट, ओपी पांडे जी अब आते
हाँ तो फिर तिहत्तर से तीन चले जाएँगे।
अरे वो
हैं।
तीन आप फिर इनको आगे बढ़ा रहे हैं।
तो समय बताएगा आप ज़ीरो पे जा रहे हैं
हम मैं
मनोज जी,
आप दोनों लोग ज़ीरो पे जा रहे हैं।
ऑब्जेक्शन कर रहा हूँ।
मनोज जी,
Zero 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 zero
ज़ीरो ये दोनों लोग जा रहे हैं।
ये तो
ये ये
zero.
जनता का काम है ना, जनता के बीच में जाए।
अरे जनता को ही तो बताया जा रहा है भाई।
सोनिया परिवार ज़ीरो मुलायम परिवार ज़ीरो
कोई
ओपी पांडे जी,
बाकी पार्टी कोई है ही नहीं।
आरएसएस के ऑफ़िस में थोड़ी नहीं आपकी डिबेट सुनी
अच्छा आप देख लीजिए,
बसपा वाले ज़ीरो है।
जा रही है।
ओपी पांडे जी एक मिनट,
जी।
उत्तर प्रदेश में जितने भी उपचुनाव हुए, देखिए ज़ीरो बीजेपी गई
जी।
चलिए को, कोई बात नहीं।
कि नहीं गई, लोकसभा हो चाहे विधानसभा हो।
ओपी पांडे जी अब ये बताइए 2019 का चुनाव आप कैसे लड़ेंगे,
जी। जी।
जुमलों पे।
किस जो नहीं नहीं आप बताइए एक
नहीं राहुल जी देखिए हमारी जो है
किसानों के मतलब लाठी गोली चलाई वही
बार,
हाँ हमारी बूथ लेवल तक तैयारी हर बूथ पर
बताएँगे।
नहीं, इनकी बूथ लेवल में कोई तैयारी
हमारे बीस कार्यकर्ता है और
एक मिनट
नहीं, हिंदू मुस्लिम कराए रहो, देश को यूँ खाए रहो, बस ये नीति है इनकी।
और हर बूथ पर बीस कार्यकर्ता हमारे पास हैं और चुनाव जो है इस बार हम उत्तर प्रदेश में तिहत्तर से ज़्यादा सीट जीत रहे हैं और भारत में तीन सौ ज़्यादा सीटें जीत रहे हैं और पुराना रिकॉर्ड को
मनोज जी, इनके
देखिए
ध्वस्त करेंगे।
पास एक मिनट एक मिनट, इनके पास बूथ लेवल तक कार्यकर्ता है और वही कार्यकर्ता इन्हें तिहत्तर से प्लस कराएँगे।
दोनों चीज़ें हर बूथ पे बीस कार्यकर्ता है कार्यकर्ता नहीं है बीस कार्यकर्ता है जिसका मोबाइल नंबर
अब आपकी तैयारी?
देखिए, हमारी तैयारी
हमारे पास है। हम फ़ोन करके वो फीडबैक लेते हैं हमको
हाँ
इनके बूथ पे अगर 10 है तो
फ़ोन कर सकते हैं।
हाँ
हमारे हर बूथ पे 50 है।
हम्म
और मैं फिर कह रहा हूँ आपके जिम्मेदार चैनल पे, हमारी लड़ाई 55 परसेंट वोट बैंक पे है।
हम्म
हम 55 परसेंट वोट बैंक लेके आएँगे।
हम्म मुद्दा गायब है, सब सब मुद्दा आप वो ना ओपी पांडे जी बता ना आप बता रहे हैं।
मुद्दा क्यों? अरे कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जब आएगा ना तो इनकी जमीनें खिसक
अरे ये बताइए पचपन इनका है
फर,
जाएँगी।
मायावती
हम वो
फरहत रईस साहब,
कितना है?
लोग
फरहत रईस साहब,
देखिए हम लोग किसानों
हैं जो कहते हैं वो करते हैं।
अरे अरे राहुल जी पचपन इतना है मायावती कितना है?
मनोज जी तो एक ओपी पांडे जी, मैं ओपी पांडे जी मैंने आपकी बात जनता के सामने रखी, ओपी पांडे जी दूसरों को बोलने दीजिए ना।
पचपन इतना इनका हो गया मायावती की कितना है ये तो बता दें। जी जी ठीक जी।
फरहत रईस साहब आप बताइए।
देखिए ऐसा है, हम लोग किसानों की बात कर रहे हैं, नौजवानों की बात कर रहे हैं, अगड़ों की बात कर रहे हैं, पिछड़ों की बात कर रहे हैं, मुसलमानों की बात कर रहे हैं।
हाँ, तो आप तो नए नए किसानों की बात, आपसे किसान जुड़ जाएँगे क्या डायरेक्ट?
अरे बिल्कुल जुड़ रहा है, कैसी बात कर रहे हैं आप?
अच्छा
देखिए आज की डेट में अगर सबसे ज्यादा कोई दो महीने में सबसे ज्यादा कार्यकर्ता किसी पार्टी में जुड़ा है वो पीएसपीएल में जुड़ा है।
अच्छा,
कैसी बात कर रहे हैं? हमारा इतिहास शानदार है।
अंशु जी सबसे बड़ी पार्टी और 55 प्रतिशत वोट इस आधार पे आपका कांग्रेस का।
देखिए देखिए मैंने पहले भी कहा, मैं फिर से अनुरोध के साथ कहता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के साथ साथ हम देश को एक विकल्प दे रहे हैं।
हम्म
और भारतीय जनता पार्टी से जब जब सरकार से लोग नाराज हुए तो उन्होंने कांग्रेस के विकल्प को चुना है। इस देश के राष्ट्रीय स्तर पर दो विकल्प हैं।
हम्म
ये 130 करोड़ लोग देश के बच्चा बच्चा जानता है।
हम्म।
और आप समझ लीजिए, हम भारतीय जनता पार्टी की जो असफलताएं हैं, इन्होंने बड़ी बड़ी बातें कही थी, उत्तर प्रदेश में एक भी परीक्षा सफलतापूर्वक नहीं हो पाई।
हम्म। वीरेंद्र जी, संक्षेप में आपसे जाना चाहूँगा, चूँकि मुद्दे तो गायब हो रहे हैं, कोई कह रहा है सबसे बड़ी पार्टी है
नहीं, हम मुद्दों से
देखिए मुद्दे
और ये कह रहे हैं कि मोदी को हराना है।
भटक नहीं रहे।
नहीं देखिए मुद्दे वही हैं, मुद्दे बेरोजगारी है इस देश में, मुद्दा इस देश में किसान की समस्या है, किसान
जनता जन हाँ। तो इस पर किसी ने बात की? आपने
मैंने
आत्महत्या कर रहा
देखा,
बात करी, मैंने
है, मुद्दा
इस पर किसी ने बात की?
तो यही बात करी, यही बात हमारे नेता माननीय शिवपाल सिंह यादव जी ने करी।
इस देश के विकास में तरक्की, जब से हम पैदा हुए हैं जीडीपी छह परसेंट से ऊपर कभी सुने हैं आज तक आप?
हम्म।
बीस बीस साल पंद्रह पंद्रह साल से हम लोग राजनीति में हैं, छह सात क्या होता है जिस देश
अरे सात के ऊपर चल रही है वीरेंद्र जी, लगातार सात के ऊपर चल रही है।
और रुपया कहां तक पहुंच गया, रुपया कहां तक गिर गया, लुढ़कते लुढ़कते
में बारह बारह परसेंट के सपने दिखाए गए, रुपए की क्या स्थिति है?
तो चलिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया ओपी
लुढ़कते लुढ़कते।
राहुल जी।
पांडे जी, मनोज जी, आप फरहत रईस साहब और अंशु अवस्थी जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जनता ने आपकी बात सुनी है, लेकिन जनता में जो मूल समस्याएं हैं, बेरोजगारी, ये सब कैसे दूर होगी, फसलों की समस्या कैसे दूर होगी, किसानों की चिंता कैसे करेंगे लोग, या फिर जीत के लिए? बहुत बहुत धन्यवाद इस डिबेट को देखने के लिए।